आज की वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है क्योंकि आज मैं आपको कुछ ऐसे लक्षण बताने वाली हूँ pregnancy के, जिसको आप अपने पेट को खुद ही टच करके एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपने pregnancy कंसीव की है या फिर नहीं कंसीव की है। क्योंकि जैसे ही आपका आरोपण होता है, बच्चा आपके गर्भ से चिपकता है तो पेट में ज़रूरी चेंजेस आते हैं और ये चेंजेस इस तरह के होते हैं जिसको आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। ये कंफर्म आपको ये सारे लक्षण बता देते हैं कि आपने pregnancy कंसीव की है या फिर नहीं की है। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, रिक्वेस्ट यही करूंगी कि प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे channel twins my world पे स्वागत है। तो अपने पेट को देख के या पेट को अंदाजे लगा के टच करके आप किस तरह से महसूस करेंगे, तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि जैसे ही आपकी pregnancy रुकती है, यानी जो महिला के शरीर से अंडा होता है वो अगर मेल के सेल के साथ मौजूद, अगर जो मेल के सेल्स हैं उनके साथ उनका प्रॉपरली फर्टिलाइजेशन हो जाता है, सही टाइम पे होता है, तो टाइमली आपका इम्प्लांटेशन भी होता है। और जैसे ही इम्प्लांटेशन होता है तो शरीर में बहुत सारे संकेत होते हैं और ये संकेत दिखना भी ज़रूरी होता है क्योंकि जैसे जैसे आपकी pregnancy रुकती है आपके शरीर में pregnancy के हार्मोन काफ़ी तेज़ी से बढ़ते हैं। Pregnancy के हार्मोन जिसे हम लोग बीटा एचसीजी बोलते हैं वो आपके शरीर में तेज़ी से बढ़ रहा होता है, साथ ही साथ प्रोजेस्ट्रॉन भी बहुत तेज़ी से बढ़ रहा होता है, तो पेट में बहुत ज़रूरी चेंजेस आते हैं। बहुत सारी महिलाओं को बहुत ही ज़्यादा ब्लोटिंग फील होगी, जैसे कि उनको काफ़ी गैस जैसा फील हो सकता है, पेट कड़क हो सकता है। तो आप जैसे ही अपने पेट को टच करिएगा या फिर आपकी जो भी पीरियड की जो डेट है उसके आसपास या एक दो दिन बाद या एक दो दिन पहले आपको पेट में थोड़ी सी कड़कपन लगेगी, जैसे कि ब्लोटिंग के समय होती है, आपको गैसियस जैसा फील हो सकता है, या फिर बहुत सारी महिलाएं कॉन्स्टिपेशन का भी शिकार होती हैं। तो अगर आपको कॉन्स्टिपेशन जैसा फील हो रहा है या फिर आपके पेट में बहुत ज़्यादा कड़कपन महसूस हो रहा है तो ये आपकी pregnancy के लक्षण होते हैं। वहीं पर अगर मैं दूसरे संकेत की बात करूं तो दूसरा संकेत भी आपको इग्नोर नहीं हो सकता है, क्योंकि जैसे ही आपका इम्प्लांटेशन होता है तो इम्प्लांटेशन का मतलब होता है कि जो नन्हा सा जो जाइगोट है जो कि इन दोनों के मिलन से आया है उसका आरोपण एक जगह पे होना है। तो आपके गर्भाशय में किसी एक साइड पे जब बच्चे का आरोपण होता है तो उस आरोपण की वजह से आपको हल्की सी खुरचन महसूस होती है और ये जो खुरचन होती है उसकी वजह से आपको स्पॉटिंग भी फील हो सकती है। तो अगर आपको एक से दो डॉट्स जो बूंद होते हैं, अगर उस तरह की स्पॉटिंग अगर आपको लगती है, थोड़ी ब्राउन कलर की, थोड़ी पिंक कलर की, या फिर बिल्कुल लाइट एकदम आपको स्पॉटिंग लग रही है, तो इसे हम लोग इम्प्लांटेशन की ब्लीडिंग कहते हैं। लेकिन वहीं साथ ही साथ जब बच्चे का आरोपण होता है तो वहाँ आपको हल्की सी क्रैम्पिंग आपके पेट में महसूस होगी, चाहे वो लेफ्ट साइड में भी हो सकती है, चाहे वो राइट साइड में भी हो सकती है। तो अगर आपको क्रैम्पिंग महसूस हो रही है, पेट के किसी एक साइड पे आपको हल्की सी क्रैम्पिंग, बहुत तेज़ नहीं होती है, हल्की सी क्रैम्पिंग, वो भी आपको डेट के आसपास के दिनों में, जैसे दो तीन दिन बाद भी या दो तीन दिन पहले, क्योंकि ये जो इम्प्लांटेशन होती है ये आपको पहले फील होती है, लेकिन जबकि ब्लोटिंग जो होती है वो आपको कंटिन्यूड हो सकती है, ये लॉन्ग टर्म पे भी हो सकती है। ये इंडिकेशन बहुत ही सटीक इंडिकेशन होता है कि आपने pregnancy कंसीव कर ली है और आपका जिस दिन का पीरियड का डेट होगा उसके एक हफ्ते पहले आपको क्रैम्पिंग फील होगी, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि उस टाइम पे आपको ब्लोटिंग फील हो। लेकिन जैसे जैसे आपका डेट नज़दीक आते जाता है या फिर उसके डेट को आप मिस कर देते हैं, लेकिन फिर भी आपको ब्लोटिंग रहती है, कॉन्स्टिपेशन रहती है और साथ ही साथ अगर आपको फ्रीक्वेंट यूरिनेशन की इच्छा होती है तो ये एक बहुत बड़ा लक्षण होता है, ताकि आप एक कन्फर्मेसी मान सकते हैं कि आपने pregnancy कंसीव कर ली है। अगर इस तरह के लक्षण आपको दिखाई दे रहे हैं, आपको जी भी मचल रहा है, आपको नोजिया वोमिटिंग भी फील हो रही है, तो बिना किसी देरी के आप टेस्ट किट का इस्तेमाल करिए। टेस्ट किट को कैसे इस्तेमाल करना है उसके लिए सेपरेटली मैंने एंड स्क्रीन पे एक वीडियो की लिंक डाली है कि आप किस तरह से टेस्ट करिएगा, कब करिएगा, ताकि आपकी pregnancy का जो रिजल्ट है वो काफ़ी एक्यूरेट आए। तो इस वीडियो की लिंक को क्लिक करना मत भूलिएगा, ताकि आपकी सारी जानकारियाँ क्लियर हो जाएं कि pregnancy के टेस्ट किट को कब इस्तेमाल करना चाहिए। क्योंकि बहुत सारी महिलाएं इतना ज़्यादा कन्फ्यूज़न में आ जाती हैं, उनको लगता है कि सिंगल लाइन आई है, इसका मतलब उन्होंने pregnancy कंसीव नहीं की है। वहीं पर बहुत सारी लेडीज़ को डबल लाइन आती है, लेकिन फिर भी वो कन्फ्यूज़न में रहती हैं कि उनको टेस्ट किट का इस्तेमाल वो कर रही हैं तो pregnancy है या नहीं है, क्या कन्फ्यूज़न है। तो आपकी एक्यूरेट रिजल्ट कब आएगी, आपको कब टेस्ट करना चाहिए, उसकी पूरी जानकारी ये एंड स्क्रीन पे आई हुई है वीडियो की लिंक, उसको देखना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching Twins My World.